एक मित्र ने पूछा है, क्या सचमुच परमात्मा जो भी करता है हमारे भले के लिए करता है? मेरे घर के किसी सदस्य की मृत्यु हो गई, क्या इसमें भी कोई भलाई होगी? निश्चित परमात्मा मंगलमय है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी की एक अद्भुत पुस्तक है, उपन्यास है बल्कि, उसका नाम है बाणभट्ट की आत्मकथा। और उसमें बाणभट्ट कहता है कि तमाम विसंगतियों के बावजूद परमात्मा इस सृष्टि को मंगलमय दिशा में ले जाने के लिए संकल्पित है। कुछ भी परिणाम हो, आत्यंतिक परिणाम हमेशा मंगलमय होगा। तुम इतिहास को देख लो, लगता है जो घटना घटी, जो परिणाम सामने आया, तुम्हें लग सकता है ये अशुभ हुआ, लेकिन आत्यंतिक परिणाम पर अगर ध्यान दो तो देखोगे उस घटना का भी कुछ शुभ परिणाम आया। मैं उदाहरण दूं तुम्हें, भारत पर ब्रिटिश राज हुआ, अंग्रेज आए और भारत की छाती पर लगभग 200 वर्ष वो बैठे रहे। कितने लोग शहीद हुए। अब गुलामी से बढ़कर अनर्थकारी परिणाम क्या हो सकता है? कुछ नहीं हो सकता। लेकिन आत्यंतिक परिणाम क्या हुआ? भारत छोटे-छोटे टुकड़ों में बटा हुआ था, छोटी-छोटी रियासतें भारत में फैली हुई थी। अंग्रेजों ने क्या किया? सारी रियासतों को जोड़कर एक बड़ा देश बनाया। और क्या किया? उनके साथ विज्ञान आया, उनके साथ टेक्नोलॉजी आई, उनके साथ अंग्रेजी भाषा आई जो आज अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में विख्यात है। और आज जो भारत है, क्योंकि किसी देश की शक्ति, किसी देश का पावर क्या चीज़ पर निर्भर करता है? नंबर एक, उस देश का क्षेत्रफल कितना बड़ा है, पहला मापदंड। दूसरा, उस देश की जनसंख्या कितनी बड़ी है, कितनी जनसंख्या है। जितनी ज़्यादा जन, जनबल है उतनी बड़ी ताकत उस देश की होती है। नंबर तीसरा, उस देश का मिनरल रिसोर्स कितना है, खनिज संपदा कितनी है। चौथा, उस देश की सैनिक शक्ति कितनी है। और पांचवा, उस देश का आत्मबल कितना बड़ा है, नैतिक बल कितना बड़ा है।
और जिस भारत को वे छोड़ गए उस देश का क्षेत्रफल भी बड़ा था, उस देश की जनसंख्या भी बड़ी थी, उस देश का मिनरल रिसोर्स, कोई देश बड़ा है, क्षेत्रफल बड़ा है तो मिनरल रिसोर्स भी बड़ा था। कितनी बड़ी सैन्य शक्ति हाथ लगी तुम्हारे, और एक आज़ादी के बाद कितना मनोबल बढ़ा कि हम एक विराट देश के नागरिक हैं। और आज जो भारत है जिस स्थिति में है और जिस तेज़ी से विकास कर रहा है, तुम देख रहे हो क्या अंग्रेज़ों के आने के पहले जो देश की स्थिति थी, और ऐसे ही छोटे-छोटे यहाँ पर 20 देश होते, 25 देश होते, तो तुम समझ सकते हो कि आज जो भारत की शक्ति है वो शक्ति वहाँ रहती। तो जो सबसे अशुभ परिणाम था, सबसे अशुभ कहता हूँ, देश गुलाम था, लेकिन आत्यंतिक परिणाम क्या हुआ? आत्यंतिक परिणाम हुआ कि आज एक भारत विशाल और गौरवशाली राष्ट्र के रूप में उभरा। ऐसे ही कोई भी परिणाम तुम देखो, अपने जीवन को देखो, कितनी बार ऐसी घटनाएँ घटी, तुमको लगा कि बस हमारा तो सर्वनाश हो गया, लेकिन फिर क्या हुआ? तुम देखोगे उस समय लगता था, लेकिन उसका जो परिणाम हुआ, आत्यंतिक परिणाम हुआ। बहुत से लोग, जब मैं शेयरिंग पूछता हूँ कि जिस घटना को तुमने प्रतिकूल समझा था, अतीत की किसी घटना को, आज जब उसकी एनालिसिस करते हो तो तुम क्या लगता है? और अधिकतर लोग आकर के सुनाते हैं कि आत्यंतिक रूप से उस घटना का भी शुभ परिणाम हुआ। तुम कहते हो कि मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई, इसमें शुभ, शुभता क्या हो सकती है? इसमें मंगल क्या हो सकता है? मंगल हो सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि तुमने घटना को किस रूप में लिया। हर घटना के तीन पक्ष होते हैं, तथ्य होता है, कथ्य होता है, सत्य होता है। कोई घटना, घटना ना अशुभ होती है ना शुभ होती है। तुम इंटरप्रिटेशन कैसे करते हो इस पर निर्भर करता है कि वो घटना अशुभ है या शुभ है। अब तुमने इंटरप्रिटेशन किया कि पिता की मृत्यु नहीं होनी चाहिए थी, अब पिता से कभी मुलाकात नहीं हो सकती है, ये मृत्यु बुरी घटना है। अब ये कथ्य है, this is fiction now. Fact क्या है? पिता की मृत्यु हो गई, दिस इज फैक्ट. न तो ये अच्छी घटना है न बुरी घटना है, it is only a fact that father has died, father is no more. लेकिन तुमने इसको अशुभ बना दिया अपने इंटरप्रिटेशन से कि मृत्यु के साथ सब कुछ नष्ट हो गया। मृत्यु के साथ ये किसने कहा सब कुछ नष्ट हो जाता है? ये तो तुम्हारा इंटरप्रिटेशन है। जानकार क्या कहते हैं, कृष्ण क्या कहते हैं? नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक न चैनम क्लेदयन्त्यापो न शोषयति मारुतः। हे अर्जुन, कोई मरता ही नहीं है। शस्त्र आत्मा को काट नहीं सकते, जल सड़ा नहीं सकता, वायु सुखा नहीं सकती।
तो फिर जब मृत्यु होती ही नहीं है, सब आत्मा है, सब हम आत्मा है और आत्मा की अमरता को जान लो, उसके लिए तो मृत्यु है ही नहीं। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गुह्याति नरोपराणि। जैसे पुराना वस्त्र त्याग कर नया वस्त्र कोई धारण करता है, ऐसे ही आत्मा पुराने शरीर को छोड़ करके नया शरीर धारण करती है। तो अशुभ कैसे हुआ? तुम तो उत्सव मनाने के लिए नया शरीर धारण करते हो। तो कोई आत्मा अगर नया शरीर धारण कर ले या करने की यात्रा पर चले, पुराना कपड़ा उतार दिया, तो फिर इसके लिए यह अशुभ कैसे हो गया? ये तुम्हारा इंटरप्रिटेशन है। ये हयातो मयात कुछ भी नहीं, बात यह है कि बात कुछ भी नहीं, आदमी पैरहन बदलता है, ये हिंसा की जात कुछ भी नहीं। ये तो तुम्हारा इंटरप्रिटेशन है कि ये घटना अशुभ है। महादेवी वर्मा की एक कविता है जो मुझे बड़े बहुत प्रिय है। बिखर कर कनकन के लघु प्राण, गुनगुनाते रहते यह तान, अमरता है जीवन का हरास, मृत्यु जीवन का चरम विकास। अब जैसे कोई पर्वत है, विंध्याचल पर्वत था, हिमालय से भी बड़ा था, और सारी नदियां उस समय उत्तर की ओर बहती थी। जहाँ आज हिमालय है उस समय हिमालय के पहले वहाँ समुद्र था। अब सारा मलबा नदियों ने उस समुद्र में डाला और पाइलअप होता चला गया है। कई किलोमीटर का मलबा बना उस समुद्र में। फिर तिब्बत का पठार और विंध्याचल का पठार, ये दोनों आपस में टकराने लगे, एक दूसरे की ओर बढ़ने लगे। नतीजा ये हुआ कि बीच में हिमालय उठने लगा, उठने लगा और आज तक उठ रहा है। हर साल एक सेंटीमीटर हिमालय बढ़ रहा है। मैं जब छोटा था तो पढ़ता था किताबों में उनतीस हज़ार दो फीट, उनतीस हज़ार दो फीट। अब आज हिमालय कितना फीट है? उनतीस हज़ार एक सौ दो फीट पड़ता था, आज एक सौ चौवालीस फीट है और ऐसा कुछ है। अब इतनी, इतना ऊंचा हो गया और अभी उठता ही जा रहा है, उठता ही जा रहा है। सोचो तो, बिखर कर कनकन के लघु प्राण, अगर वो बिखरता नहीं विंध्याचल तो आज हिमालय का जन्म कैसे होता? ऐसे ही आज तुम यहाँ हो, अगर मृत्यु ही ना होती तो तुम फिर से पैदा कैसे होते? और मृत्यु ना हो तो क्या होगा? एक बार मैंने सपना देखा और सपने में परमात्मा प्रकट हुआ, कहा कि मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, कोई वरदान मांगो। मैंने कहा कि अगर वरदान देना हो तो आप अपना 24 घंटे का पावर मुझे दे सकते हैं? परमात्मा ने कहा तुमको दिया। मैंने कहा कि तब 24 घंटे में आपके किसी नियम को मैं बदल सकता हूँ? उन्होंने कहा बदल सकते हो। तो मैंने कहा ये मृत्यु के इंस्टीट्यूशन को हटा दो। परमात्मा ने कहा तथास्तु।
कहा कि और कैलेंडर को 20-25 साल घुमा दिया। कहा कि अब अपनी दुनिया को देखो। मैंने देखा जिधर भी देखो बुढ़े ही बुढ़े, झुड़ियाँ ही झुड़ियाँ, कमर झुकी हुई किसी की, इतनी अगली दुनिया देखने लगी। मैंने कहा हे परमात्मा, अब कितना समय मेरा बचा है? कहा कि बस 5 मिनट बचा है। मैंने कहा फिर से मृत्यु लाओ, फिर से इस दुनिया को पहले की तरह सुंदर कर दो। ये मृत्यु का इंस्टीट्यूशन तो बड़ा मंगलमय है कि इस सृष्टि में सौंदर्य लाने के लिए मृत्यु का इंस्टीट्यूशन तो बहुत ज़रूरी है। परमात्मा खुश हो गया। कहा कि तब एक बात, आगे भी अगर तुम्हारे मन में आए कि सृष्टि के विकास के लिए कोई प्रस्ताव तुम्हारे पास है, सृष्टि को और सुंदर बनाने के लिए और मंगलमय बनाने के लिए, तो प्रस्ताव मेरे पास भेजना, मैं निश्चित उस पर विचार करूंगा। और इस घटना के कई साल हो गए, बरसों बीत गए, और करीब करीब अजपा समाधि के स्वधर्म योग में एक अपने लोगों से पूछता हूँ, पांचवें सत्र में पूछता हूँ, समर्पण के सत्र में पूछता हूँ, तुम्हारे पास कोई प्रस्ताव है तो तुम दो कि परमात्मा की सृष्टि को और मंगलमय बनाया, कुछ अमंगल है परमात्मा की सृष्टि में तो तुम सुझाव दो। बहुत लोगों ने सुझाव दिया। उन्होंने कहा एक बात करना, उसका अंतिम परिणाम देख करके सुझाव देना। अभी साल भर पहले सबसे नया, साल भर से कोई प्रस्ताव नहीं आ रहा, साल भर पहले कानपुर के एक व्यक्ति का प्रस्ताव आया। उसने कहा मेरा प्रस्ताव है, आप परमात्मा तक फॉरवर्ड कर दीजिए कि जब तक बाप जिंदा है तब तक बेटा की मृत्यु नहीं होनी चाहिए। मैंने कहा ठीक है, इसका परिणाम सोच लो, जितने आतंकवादी हैं सब अमर हो जाएंगे क्योंकि उनके पिता जिंदा है। सोच लो जरा। उसने कहा आपने प्रस्ताव कहीं गलती से भेज तो नहीं दिया? हमने अभी नहीं भेजा है, अभी तुमसे बातचीत करने के लिए रखा, बल्कि हरगिज मत भेजिएगा। देखा तुमने, बड़ा सोच विचार के उसने लंबी चिट्ठी लिखी थी कि बहुत सोच विचार करने पर मैंने इस प्रस्ताव को आपके पास दिया है। तो देखा तुमने, परमात्मा की सृष्टि इतनी मंगलमय है, कभी बैठ करके इस पर मनन करना कि क्या इसमें कुछ संशोधन कर सकते हो, तो देखोगे इसमें संशोधन करना करीब करीब असंभव है। परमात्मा मंगलमय है। Let's acknowledge.